नमस्ते भाइयों, Android Buddy में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं मोटोरोला के Moto G54 का tips and tricks और इसके Features. मोटोरोला में आप लोगों को देखने को मिलता है स्टॉक android, लेकिन स्टॉक android देख के घबराइए मत, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे अमेजिंग Features आप लोगों को देखने को मिलेंगे। यहाँ पे कुछ अमेजिंग Features मैंने एक्सप्लोर किया है, मैं सारे Features को आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा ताकि आप लोग अपने Moto G54 को और अच्छी तरीके से यूज कर पाए। तो चलिए ज़्यादा देरी नहीं करके शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले आता है इसका लॉक स्क्रीन। जब फोन ऐसे में रहेगा, आप सिंगल टैप करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे आप लोगों को टाइम दिखेगा, साथ ही में नीचे का नोटिफिकेशंस भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। आप लोग यहाँ पे टैप करके नोटिफिकेशंस वगैरह चेकआउट कर सकते हैं। और सबसे कमाल की बात यह है कि देख सकते हैं यहाँ पे जब मैं टैप कर रहा हूँ तो यहाँ पे पूरा स्क्रीन जो है ब्राइट नहीं हो रहा है, कुछ कुछ ऑलवेज ऑन डिस्प्ले ऐसा दिख रहा है। हालांकि यहाँ पे एलसीडी डिस्प्ले है तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पॉसिबल नहीं है, फिर भी देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरह का इफेक्ट आप लोगों को मिल रहा है। फिर जब आप लोग नोटिफिकेशन क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो स्क्रीन का बाकी ब्राइटनेस है वो आ रहा है। तो ये फीचर मुझे काफ़ी कमाल का लगा। होम स्क्रीन में जब भी आप लोग आएंगे देख सकते हैं मेरा जो क्लॉक है कुछ डिफरेंट तरह का है। अगर आप लोग चाहते हैं तो इस तरह का क्लॉक सेटअप कर सकते हैं, लेकिन बाय डिफॉल्ट अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे क्लॉक कुछ इस तरह का दिखेगा आप लोगों को। लेकिन ये जो डिफॉल्ट क्लॉक है इसको थोड़ा लॉन्ग प्रेस करेंगे और इसको वाइड पे करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे क्लॉक कुछ इस तरह का बन जाता है। बाकी क्लॉक्स ऐसे नॉर्मली रहेंगे, लेकिन अगर आप लोगों को ये डिफॉल्ट वाला क्लॉक को चेंज करना है, इसको वाइड कर देंगे तो देख सकते हैं कुछ इस तरह का दिखेगा। और आप लोग यहाँ पे सिटीज़ में डाल सकते हैं करंट लोकेशन, तो करंट लोकेशन का यहाँ पे आप लोगों को टेम्परेचर वगैरह दिखाएगा। साथ ही में यहाँ पे अलार्म भी आप लोग सेटअप कर सकते हैं और साथ ही में यहाँ पे बैटरी परसेंटेज कितना है वो भी यहाँ पे देख सकते हैं। और अगर आप लोग इसको एडिट करना है तो यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करके यहाँ पे एडिट बटन पे क्लिक कर सकते हैं और यहाँ पे जो भी चीज़ है इसको आप लोग अपने अकॉर्डिंगली कस्टमाइज कर सकते हैं। क्लॉक स्टाइल भी आप लोग चेंज कर सकते हैं, डिजिटल से एनालॉग क्लॉक भी आप लोग चाहे तो यहाँ पे डाल सकते हैं और कुछ इस तरह का आप लोगों का क्लॉक आ जाएगा। मुझे कमाल का फीचर लगा, लुक को काफ़ी एस्थेटिक बनाता है फ़ोन को, तो ये फीचर मुझे पसंद आया है। इस फोन के अंदर आप लोगों को सिक्योर फोल्डर देखने को मिलता है। सिक्योर फोल्डर देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे आप लोग पैटर्न वगैरह डाल के या फिंगरप्रिंट डाल के अपने सिक्योर फोल्डर को सेट कर सकते हैं। और सिक्योर फोल्डर के अंदर आप अपना अलग सा ही ऐप क्रिएट कर सकते हैं। इसके मदद से आप लोग dual app भी क्रिएट कर सकते हैं, यानी कि इसके अंदर में प्लस में जाके जो भी ऐप आप लोगों को ऐड करना है, ऐड ऐप्स करके आप लोग उस ऐप को यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। सपोज यहाँ पे कैमरा ऐप को मैं ऐड कर देता हूँ और कॉन्टैक्ट्स ऐप को मैंने ऐड कर दिया है। तो देख सकते हैं यहाँ पे कैमरे के अंदर से कुछ भी मैं कैप्चर करूंगा तो देख सकते हैं एक फोटो मैंने यहाँ पे कैप्चर किया है। तो ये जो फोटो है ये मुझे बाहर पे कैमरे ऐप को खोलने पे नहीं दिखेगा। देख सकते हैं बाहर का कैमरा ऐप मैंने ओपन किया है तो यहाँ पे मुझे ये चीज़ नहीं दिखेगा। तो यहाँ पे जो भी चीज़ आप लोग इसके अंदर में सिक्योर फोल्डर के अंदर जो भी चीज़ आप लोग करते हैं वो यहाँ पे सिक्योरली बंद होकर रहता है और दूसरे किसी को भी पता नहीं चलता है। यहाँ पे चाहे तो आप लोग दूसरे सारे ऐप्स भी ऐड कर सकते हैं, जो भी ऐप्स आपके फ़ोन के अंदर इंस्टॉल है, यानी कि Facebook, व्हाट्सएप वगैरह, वो सब भी आप लोग यहाँ पे सिक्योर फोल्डर के अंदर एकदम लॉक करके रख सकते हैं और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि यहाँ पे सिक्योर फोल्डर है।
और अगर आप चाहे किसी को पता ना चले तो इसका आइकन को भी आप लोग चेंज कर सकते हैं, नेम तो आप लोग चेंज कर ही पाएंगे। यहाँ पे सिक्योर फोल्डर के अंदर जाना है और यहाँ पे डिस्गाइज आइकन का एक ऑप्शन मिलेगा आप लोगों को। यहाँ पे डिस्गाइज आइकन को आप लोगों को इनेबल करना है और यहाँ से आप लोग कोई भी आइकन को चूज कर सकते हैं इस तरह से, और टाइप एंड नेम करके कुछ भी आप नाम डाल सकते हैं। यहाँ पे मैं याद रखने के लिए ये नाम डाल रहा हूँ, कुछ भी नाम डाल के आप इसको सेटअप कर सकते हैं। और देख सकते हैं यहाँ पे दूसरा आइकन बन गया है और नाम भी यहाँ पे चेंज हो गया है। काम बेसिकली सेम ही रहेगा, काम में यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं रहेगा। इस फोन के अंदर सिक्योरिटी के ऊपर मोटो ने काफ़ी ध्यान दिया है। तो यहाँ पे अगर आप लोग जाएंगे तो मेनू के अंदर आप लोग को एक ऐप मिलेगा जो है मोटो सिक्योर का। मोटो सिक्योर के अंदर देखेंगे तो यहाँ पे सिक्योर फोल्डर तो है ही, आप लोग यहाँ से चाहे तो ऑन भी कर सकते हैं अगर आपका सिक्योर फोल्डर एनेबल नहीं है। इसके बाद यहाँ फिशिंग डिटेक्शन का ऑप्शन है। फिशिंग डिटेक्शन को अगर आप इनेबल करते हैं तो कोई फिशिंग लिंक आएगा, फिशिंग वेबसाइट आएगा तो आप लोग यहाँ पे वार्न कर देगा। इसके अलावा यहाँ पे नेटवर्क प्रोटेक्शन का भी ऑप्शन है, यानी कि वाईफाई नेटवर्क के अंदर है तो वाईफाई सिक्योरिटी भी आप लोग कर सकते हैं। साथ ही में वाईफाई ब्लॉक लिस्ट भी आप लोग यहाँ पे इनेबल कर सकते हैं। पिन पैड स्क्रैम्बल का एक ऑप्शन आप लोग को यहाँ पे मिलता है। पिन पैड स्क्रैम्बल करेंगे तो देख सकते हैं इसको अगर आप लोग इनेबल करते हैं तो यहाँ पे जो नंबर्स है नंबर्स चेंज हो जाते हैं, यानी कि नंबर्स का पोजीशन देख के भी लोग गेस कर सकते हैं कि यहाँ पे कौन सा पिन आपने डाला होगा। लेकिन ये जो है पिन पैड स्क्रैम्बल करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे जो नंबर्स है नंबर्स का ओरिएंटेशन ही चेंज हो जाता है, यानी कि जो नंबर सिक्वेंशियली रहता है वैसा नहीं रहता है। तो आपने जो भी पासवर्ड डाला है आप अगर ऐसे डालते हुए और दूसरे साइड से कोई लोग कोई आदमी देखता भी है तो डायरेक्टली पता नहीं कर पाएगा कि आपने क्या पिन डाला है। यहाँ पे और एक यूजफुल ऐप आप लोगों को मिलता है जो कि है family space का। family space के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पे आप क्रिएट स्पेस कर सकते हैं, अलग-अलग स्पेस, यानी कि अगर आप लोग मान लीजिए किसी दोस्त को फ़ोन देखने देना चाहते हैं या फिर या फिर कोई पर्सन अगर आपको फ़ोन लेना चाहता है यूज़ करने के लिए, तो यहाँ पे आप लोग एक गेस्ट अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं या फिर बच्चे लोगों के लिए किड्स अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और उसको स्टार्ट करके आप दे सकते हैं। और इसके अंदर में सिलेक्टेड कुछ ऐप ही आप लोग डाल सकते हैं और इसको जब स्टार्ट करेंगे देखते हैं यहाँ पे टाइमर दिखेगा, साथ ही में जो ऐप आप लोगों ने सिलेक्ट किया है, जो वॉलपेपर आप लोगों ने सिलेक्ट किया है वही यहाँ पे रहेगा, बाकी कुछ भी चीज़ यूज नहीं हो पाएगा, कोई भी आपका पर्सनल फाइल्स फोटोज कुछ भी नहीं देख पाएगा। यहाँ पे जो ऐप आप लोगों ने रखा है सिर्फ उसी ऐप का यूज होगा, बाकी कोई भी ऐप का यहाँ पे यूज नहीं कर पाएगा। और एग्जिट करना है तो यहाँ पे आप लोग पासवर्ड लगा सकते हैं, तो पासवर्ड लगा के ही यहाँ पे एग्जिट हो पाएगा। तो किसी भी थर्ड पर्सन को अगर आप फ़ोन देना चाहते हैं या फिर बच्चे को फ़ोन देना चाहते हैं तो इस तरह से आप लोग दे सकते हैं। तो ये family space यहाँ पे ऑप्शन है। यहाँ पे मोटो ऐप देखने को मिलता है। मोटो ऐप के अंदर बहुत सारे यूजफुल Features आप लोगों को मिलेंगे। कुछ Features तो कॉमनली यूज फीचर है मोटोरोला के लिए, जैसे यहाँ पे ट्विस्ट करने पे कैमरा को झट से ओपन करना और झट से आप लोग फोटो कैप्चर कर सकते हैं, या फिर ऐसे चॉप चॉप करके आप लोग यहाँ पे फ्लैश लाइट को ऑन कर सकते हैं और चॉप चॉप करके दोबारा ऑफ कर सकते हैं। ये बाय डिफॉल्ट से ऑन रहता है, तो इसके लिए आपको कोई अलग से सेटिंग करने की जरूरत नहीं है। जो लोग फर्स्ट टाइम मोटोरोला यूज़ कर रहे हैं उनके लिए मैं बता रहा हूँ, जो लोग ऑलरेडी मोटोरोला का फ़ोन यूज़ करते हैं वो लोगों को ऑलरेडी पता है ये फीचर के बारे में। चलिए मोटो ऐप के अंदर क्या Features यहाँ पे दिए गए वो हम लोग चेकआउट कर लेते हैं। सबसे पहले देख सकते हैं यहाँ पे Flip to do not disturb का ऑप्शन दिया गया है, तो इसको अगर आप लोग इनेबल कर देते हैं तो आप जब फ़ोन को ऐसे फ्लिप कर देंगे तो आपका फ़ोन जो है डू नॉट डिस्टर्ब मोड के अंदर आ जाएगा और जब भी उठाएंगे तब डू नॉट डिस्टर्ब जो मोड है वो ऑफ हो जाएगा। तो काफ़ी अच्छा फीचर है, अगर आप लोग इसको इनेबल रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं। उसके बाद देखेंगे यहाँ पर्सनलाइज का ऑप्शन है, यहाँ पर सकते हैं पर्सनलाइज के अंदर आप लोग वॉलपेपर चेंज कर सकते हैं। थीम्स का ऑप्शन भी यहाँ पे दिया गया है, तो थीम्स के अंदर देख सकते हैं बहुत सारे थीम्स यहाँ पे प्रीलोडेड है, ज़्यादा थीम्स नहीं है। यहाँ पे one two three four, four themes यहाँ प्रीलोडेड है। और अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पे अपने हिसाब से आप लोग थीम्स भी क्रिएट कर सकते हैं। Wallpaper, font, colour, icon shape, इन सबको सिलेक्ट करके आप लोग अपने हिसाब से अपना थीम भी क्रिएट कर पाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे कलर्स भी आप लोग चेंज कर सकते हैं, थीम का जो कलर है उसको भी आप लोग चेंज कर सकते हैं। पूरा कस्टमाइज करने का ऑप्शन आप लोगों को मिलेगा यहाँ पे, तो उस हिसाब से भी आप लोग अपने हिसाब से थीम क्रिएट कर सकते हैं। आइकन का शेप देख सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। डिस्प्ले का जो टेक्स्ट है उसको भी चेंज कर सकते हैं। लेआउट जो है ऐप लेआउट वो भी आप लोग चाहे तो चेंज कर सकते हैं। जब ज़्यादा छोटा छोटा ऐप चाहिए, ज़्यादा बड़ा ऐप चाहिए तो उस तरह से भी आप लोग यहाँ पे होल्ड कर सकते हैं। यहाँ पे प्रीव्यू में जाके भी आप लोग देख सकते हैं इस तरह से कैसे दिखेगा आप लोगों का। डार्क मोड का सपोर्ट आप लोगों को यहाँ से मिलता है, तो डार्क मोड को आप लोग इनेबल कर सकते हैं। और आप लोग चाहे तो ऑटोमेटिक इसको इनेबल रखेंगे, यहाँ पे ट्रांजिशन पे रखेंगे तो ऑटोमेटिक इनेबल हो जाता है। तो ऑटोमेटिक इनेबल पे रखेंगे तो ऑटोमेटिक सनसेट के टाइम में यहाँ पे डार्क मोड इनेबल हो जाएगा। यहाँ पे कुछ जेस्चर कंट्रोल्स आप लोगों को देखने को मिलता है। जेस्चर के अंदर जाएंगे तो देख सकते हैं फर्स्ट में है क्विक लॉन्च। यहाँ पे फोन के बैक को डबल टैप करके आप लोग किसी भी ऐप को ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे डबल टैप करके आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे रिकॉर्डर बाय डिफॉल्ट सेट है तो रिकॉर्डर ऑटोमेटिक चालू हो जा रहा है। तो इस तरह से कुछ भी चीज़ को अगर आप लोगों को इनेबल करना है तो वो आप लोग इनेबल कर सकते हैं। यहाँ पे किसी भी स्क्रीन पे है, आप डबल टैप करेंगे तो वो जो ऐप है वो चालू यहाँ पे हो जाएगा। यहाँ पे रिकॉर्डर इनेबल है तो रिकॉर्डर चालू हो जा रहा है, जैसे देख सकते हैं। यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन है, सेटिंग्स के ऑप्शन में जाके आप लोग इसको कस्टमाइज कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे कुछ सिलेक्टेड ऑप्शंस है, या फिर आप अगर किसी भी ऐप को ओपन करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। मैं सपोज कैमरे को अगर कर दूँ तो देख सकते हैं किसी भी स्क्रीन में हूँ, मैं यहाँ पर डबल टैप करूँगा तो कैमरा जल्दी से ऑन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे साइड बार का ऑप्शन आता है। साइड बार को अगर आप लोग इनेबल करेंगे तो यहाँ पे साइड से आपका एक साइड बार निकलेगा। कुछ इस तरह से साइड बार आप लोगों को देखने को मिलेगा। और यहाँ पे देख सकते हैं कुछ सिलेक्टेड ऐप्स आप लोगों को देखने को मिलते हैं। यहाँ से आप लोग सेटिंग में जाके इन सिलेक्टेड ऐप्स को चेंज कर सकते हैं, कौन से ऐप को आपको रखना है इस साइड बार के अंदर में, तो वो काम आप लोग यहाँ पे कर पाएंगे। क्विक कैप्चर का ऑप्शन है, जो मैंने ट्विस्ट टू ओपन कैमरा किया वो यहाँ पे क्विक कैप्चर का ऑप्शन है।
फास्ट टॉर्च यानी कि चॉप चॉप करने के बाद जो टॉर्च है ये वो फीचर है। थ्री फिंगर से स्क्रीनशॉट का ऑप्शन आप लोगों को मिलेगा। यहाँ पे थ्री फिंगर से आप लोगों को टच एंड होल्ड करना है और आपका स्क्रीनशॉट बन के आ जाएगा। जनरली दूसरे फोन में ऐसे स्लाइड करना होता है, लेकिन यहाँ पे टच एंड होल्ड करना है। लिप टू अनलॉक का ऑप्शन है, अगर आप लोग लिप टू वेक करेंगे तो इसको एनेबल कर सकते हैं। इसके लिए आप लोगों को फेस अनलॉक को एनेबल करना है। इसके मदद से जब भी आप लोग फोन को उठाएंगे, फेस के सामने लाएंगे तो ऑटोमेटिक फोन अनलॉक हो जाएगा। Flip to do not disturb ये मैंने पहले ही बता दिया। पिकअप टू साइलेंस, इसको अगर आप लोग एनेबल करेंगे तो जब भी आपका फ़ोन रिंगिंग मोड में रहेगा, आप फ़ोन को हाथ में उठाते हैं तो रिंगिंग जो है साइलेंट मोड में चला जाएगा। स्वाइप टू स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन है, तो यहाँ पे किसी भी ऐप को अगर आप लोग स्प्लिट स्क्रीन में ओपन करना चाहते हैं तो इसको swipe to split screen mode में आप लोग इसको एनेबल कर सकते हैं। कुछ इस तरह से आप लोगों को स्वाइप करना है और दूसरे कोई भी ऐप को आपको सिलेक्ट करना है और यहाँ पे आपका स्प्लिट स्क्रीन मोड में बन के आ जाएगा। चलिए ट्राई करते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे स्प्लिट स्क्रीन मोड में आ गया है। अभी दूसरे ऐप को मैं यहाँ पे स्प्लिट स्क्रीन मोड में ओपन कर सकता हूँ। इसके अलावा भी स्प्लिट स्क्रीन मोड में जाने के लिए आप लोग रिसेंट में जा सकते हैं और यहाँ पे ऐप आइकन को क्लिक करके यहाँ पे स्प्लिट स्क्रीन में भी कर सकते हैं। इसके अलावा भी यहाँ पे फ्री फॉर्म का ऑप्शन है, जिसकी मदद से आप लोग यहाँ पे pop up view में इसको ओपन कर सकते हैं और इसको कहीं पे भी स्क्रीन के अंदर छोड़ सकते हैं। साथ ही में दूसरे किसी ऐप को अगर आप लोग pop up view में ओपन करना है तो वो भी आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। हालांकि यहाँ पे सिर्फ एक ही ऐप आप लोग pop up view में ओपन कर पाएंगे। जैसे ही मैंने दूसरे ऐप को ओपन किया तो यहाँ पे प्रीवियस जो ऐप था वो क्लोज हो गया। तो इस तरह से आप लोग स्प्लिट स्क्रीन मोड भी आप लोग इस फोन के अंदर यूज कर पाएंगे। इसके अलावा देखेंगे तो यहाँ पे डिस्प्ले के अंदर आप लोगों को attentive display देखने को मिलता है। इसको अगर आप लोग ऑन करते हैं तो जब तक आप फोन की तरफ देखते रहेंगे तो आपका फोन जो है लॉक नहीं होगा या फिर स्क्रीन जो है डिम नहीं होगा। इसके अलावा यहाँ पे डिस्प्ले के अंदर देख सकते हैं लॉक स्क्रीन का ऑप्शन भी है। तो लॉक स्क्रीन के अंदर देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है, जैसे नोटिफिकेशन स्टाइल। नोटिफिकेशन स्टाइल में देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से आप लोग सिलेक्ट कर सकते हैं या फिर लिस्ट जैसा कर सकते हैं, जैसा आपको पसंद है वैसा आप लोग यहाँ पे रख सकते हैं। उस तरह से आपका नोटिफिकेशन स्टाइल बन के आएगा। इसके अलावा और एक ऑप्शन है शो डबल लाइन क्लॉक। इसको अगर आप लोग इनेबल करेंगे तो आपको डबल लाइन में क्लॉक दिखेगा जो अच्छा दिखता है। नॉर्मली कुछ इस तरह का दिखेगा, लेकिन अगर आप डबल लाइन क्लॉक को इनेबल कर देंगे तो देख सकते हैं कुछ इस तरह का दिखेगा और देख सकते हैं ये ज़्यादा बेटर लगता है। तो आप लोग डेफिनेटली इसको चूज करना। लॉक स्क्रीन के अंदर नीचे की तरफ देखेंगे तो वेक द डिस्प्ले का ऑप्शन है। तो यहाँ पे tapping the display, moving the phone, ये सब करके आप फोन को वेक कर सकते हैं। चलिए ट्राई करते हैं। टैप करके तो मैंने आप लोगों को दिखाई दिया। वेक अगर करेंगे, हाथ में ऐसे फोन को सेक करेंगे तो भी आप लोग यहाँ पे फोन वेक कर सकते हैं। तो हर बार पावर बटन प्रेस करने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगा। डबल टैप से आप लोग स्क्रीन को वेक या स्क्रीन को डिसेबल भी, डबल टैप से आप लोग स्क्रीन को वेक या स्क्रीन को स्लीप मोड में भी ला सकते हैं। यहाँ पे इसको इनेबल करना है। उसके बाद आप लोग होम स्क्रीन पर डबल टैप करेंगे तो आपका फोन स्लीप या वेक हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे नीचे की तरफ आएंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे प्ले का ऑप्शन है। ये बेसिकली एक गेम मोड जैसा है। यहाँ पे गेम्स के अंदर जाएंगे और यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर जाएंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे साइड बार आप लोग एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग सेटिंग्स आप लोग यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं, कैसे स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना है।
इसके अलावा आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे नोटिफिकेशंस, कॉल्स इनको ब्लॉक कर सकते हैं। तो बेसिकली ये मोटो का गेम मोड है जिसको आप लोग यहाँ पे यूज कर सकते हैं। नोटिफिकेशन टॉगल्स को ऊपर से नीचे लाएंगे तो देख सकते हैं कुछ इस तरह का दिखेगा। नोटिफिकेशन टॉगल्स के अंदर भी देखेंगे तो यहाँ पे कुछ यूजफुल टॉगल्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं जिप मेकर के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे आप लोग सर्टेन पोर्शन को अपने स्क्रीन का रिकॉर्ड कर सकते हैं और उसको एज ए जिप बना के दूसरों को शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा स्कैन क्यूआर कोड का ऑप्शन है, इसको सिलेक्ट करके आप लोग डायरेक्टली किसी भी क्यूआर कोड को यहाँ पे स्कैन कर सकते हैं। स्क्रीन रिकॉर्डिंग का आपको ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे, डायरेक्टली यहाँ से आप लोग स्क्रीन रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर सकते हैं अपने फ़ोन का। और टॉगल्स को अगर आप लोग को एडिट करना है तो यहाँ पे एडिट बटन पे जाके नीचे में और कुछ टॉगल्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे जिनको आप लोग नीचे से ऊपर में लेके जाके छोड़ सकते हैं। फ़ोन के सेटिंग्स को चलिए देख लेते हैं, सेटिंग्स के अंदर क्या कुछ Features यहाँ पे दिए गए हैं। इस फोन में आप लोग हॉटस्पॉट और वाईफाई दोनों को एक साथ नहीं चला सकते हैं। देख सकते हैं वाईफाई ऑन है। इसके साथ अगर आप लोग हॉटस्पॉट ऑन करने जाएंगे तो यहाँ पे वाईफाई बंद हो जा रहा है, तो दोनों ही चीज़ एक साथ में आपका नहीं चलेगा। डिस्प्ले सेटिंग्स के अंदर डिस्प्ले का जो रिफ्रेश रेट है इसको आप लोग ऑटो पे रख सकते हैं, सिक्सटी हर्ट्ज या फिर वन ट्वेंटी हर्ट्ज कर सकते हैं। नाइट लाइट यानी कि ब्लू लाइट फिल्टर को आप लोग ये डिस्प्ले सेटिंग्स के अंदर आके इनेबल कर सकते हैं। कलर्स का एक ऑप्शन है, यहाँ पे सैचुरेटेड कलर्स है। अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे मोटोरोला का जो फोन है G fifty four, इसमें कलर्स थोड़े ज़्यादा सैचुरेटेड टाइप का लगता है। मैं अनबॉक्सिंग वीडियो में भी बताया था। नेचुरल रखेंगे तो यहाँ पे कलर्स थोड़े से म्यूटेड टाइप के आ जाएंगे। तो अगर आप लोग नेचुरल कलर्स देखना पसंद करते हैं, ज़्यादा सैचुरेटेड पसंद नहीं करते, तो आप लोग यहाँ पे सैचुरेटेड को चेंज करके नेचुरल पे रख सकते हैं। नोटिफिकेशन सेटिंग्स आप लोग यहाँ पे देखने को मिलता है, जिसके अंदर में एक यूजफुल फीचर मुझे लगा यहाँ पे नोटिफिकेशन हिस्ट्री। नोटिफिकेशन हिस्ट्री को अगर आप एनेबल करते हैं तो कोई भी नोटिफिकेशन अगर आप लोगों ने मिस कर दिया है तो प्रीवियस जो नोटिफिकेशन है वो आप लोगों को यहाँ पे दिख जाएंगे। सेटिंग्स के अंदर भी आप लोगों को कुछ अलग से जेस्चर्स देखने को मिलता है। इनके अंदर चलिए देखते हैं क्या है। साइड बार पहले ही बता दिया। थ्री बटन सिस्टम नेविगेशन का आपका ऑप्शन मिलता है। तो सिस्टम नेविगेशन के अंदर यहाँ पे थ्री बटन नेविगेशन है या फिर जेस्चर नेविगेशन है। अगर आप लोग फुल स्क्रीन एक्सपीरियंस पाना चाहते हैं तो जेस्चर नेविगेशन का भी आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। हालांकि मैं थ्री बटन नेविगेशन ही ज़्यादा पसंद करता हूँ। और यहाँ पे एक और चीज़, अगर आप लोग पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करते हैं तो यहाँ पे आपका जो गूगल असिस्टेंट है वो एनेबल होता है। अगर आप लोगों को पावर मेनू चाहिए तो आप लोग पावर बटन और वॉल्यूम अप बटन को एक साथ प्रेस करके एक साथ प्रेस करके होल्ड कर सकते हैं। इसके बाद आप लोगों को पावर मेनू देखने को मिलेगा, जिसके अंदर से आप लोग पावर ऑफ, रीस्टार्ट ये सब काम कर पाएंगे। यहाँ पर देखते हैं डबल प्रेस पावर की करने पे भी आप लोग यहाँ पे लॉन्च कैमरा कर सकते हैं। तो अगर आप लोग क्विकली कैमरा ऑन करना है तो प्रेस पावर बटन करके भी आप लोग कैमरा ऑन कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसको डिसेबल भी कर सकते हैं। Press and hold power button जो मैंने आप, अभी आप लोगों को बताया, तो यहाँ पे गूगल असिस्टेंट आता है। अगर आप चाहें तो इसको चेंज करके पावर मेनू भी कर सकते हैं।
अगर आप लोग ये डिजिटल असिस्टेंट रहेगा, साथ ही में आपका यहाँ पे पावर मेनू को आप लोग लाना चाहते हैं तो यहाँ पे पावर बटन और वॉल्यूम अप बटन को आप लोगों को प्रेस करना है। सेटिंग्स के अंदर अगर आप लोग देखेंगे तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे बैटरी आइकन के पास में यहाँ पे नोटिफिकेशंस देखने को नहीं मिलता है। अगर आप लोग यहाँ पे ड्रैग करते हैं तो नोटिफिकेशंस में आप लोग यहाँ बैटरी परसेंटेज दिखेगा, लेकिन अगर आप लोग बैटरी परसेंटेज लाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप लोग सेटिंग के अंदर बैटरी के अंदर जा सकते हैं और यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा बैटरी परसेंटेज का ऑप्शन। बैटरी परसेंटेज को इनेबल कर देंगे तो यहाँ पे बैटरी परसेंटेज आपका इनेबल हो जाएगा। बैटरी सेटिंग्स के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्टिमाइज चार्जिंग का ऑप्शन है। ऑप्टिमाइज चार्जिंग को अगर आप लोग इनेबल करते हैं तो ये आपके चार्जिंग पैटर्न को लर्न करता है और जब तक आपका 80% चार्ज होगा 80% को फास्टली चार्ज करेगा और उसके बाद 20% को धीरे धीरे थोड़ा सा चार्ज करेगा as per your charging pattern. तो यहाँ पे यहाँ पे लार्जलिंग चार्जिंग पैटर्न देख सकते हैं यहाँ पे हो रहा है। तो जैसे चार्जिंग पैटर्न रहेगा मेरा उस हिसाब से यहाँ पे चार्जिंग को ये कस्टमाइज करेगा। ओवर चार्ज प्रोटेक्शन का एक ऑप्शन आप लोगों को मिलता है। ओवर चार्ज प्रोटेक्शन को इनेबल करेंगे तो यहाँ पे बैटरी का लाइफ स्पैन को ये इंक्रीज करता है। 80% बैटरी को चार्ज करेगा, उसके बाद ये चार्ज नहीं करेगा अगर कंटिन्यूअसली तीन दिन से फोन चार्ज हो रहा है। इनकेस फोन एक दिन पहले चार्ज नहीं हुआ था तो 80% से ऊपर चार्ज आएगा और 100% तक चार्ज करेगा। वरना यहाँ पे अगर रेगुलर बेसिस पे फोन चार्ज हो रहा है तो यहाँ पे 80% जाके ये पॉज कर देगा। तो ये कुछ सिक्योरिटी Features है बैटरी हेल्थ को लेकर, यहाँ पे ये सब Features भी आप लोगों को देखने को मिलेंगे। बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि नेटवर्क स्पीड यहाँ पे ऊपर में शो होता है कि नहीं, तो नहीं, यहाँ पे नेटवर्क स्पीड शो नहीं होता है, तो वो फीचर आप लोग यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। Call recording का फीचर आप लोग यहाँ मिलता है, लेकिन अनाउंसमेंट होता है this call is now being recorded, तो दूसरे एंड में जो बात कर रहा है उनको भी पता चल जाएगा कि कॉल आपने रिकॉर्ड किया है। कैमरे के अंदर चलिए कुछ Features देख लेते हैं। कैमरे के अंदर एक काफी यूजफुल फीचर मैं आप लोगों को बताऊंगा। नॉर्मली अगर आप फोटो कैप्चर करते हैं तो यहाँ पे 12.5 मेगापिक्सल पे और फ्रंट कैमरे से 4 मेगापिक्सल पे फोटो कैप्चर होता है। लेकिन अगर आप लोग 50 मेगापिक्सल या फिर 16 मेगापिक्सल में फ्रंट कैमरे में फोटो कैप्चर करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को सेटिंग्स के अंदर फोटो सेटिंग्स के अंदर जाना है। उसके बाद यहाँ पे रेजोल्यूशन को आप लोगों को सेट कर देना है हाई पे, तब जाके आप लोग 50 मेगापिक्सल और 12.5 मेगापिक्सल मोड में और 16 मेगापिक्सल में फोटो कैप्चर कर पाएंगे। बाकी यहाँ पे कहीं भी, भी चेक करेंगे तो यहाँ पे 50 मेगापिक्सल मोड भी नहीं है और 16 मेगापिक्सल मोड भी यहाँ पे आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। मोड के अंदर जाएंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे स्पॉट कलर का ऑप्शन है, स्पॉट कलर फोटो है और स्पॉट कलर वीडियो भी है। स्पॉट कलर वीडियो के अंदर जाके देख सकते हैं यहाँ पे पिक कलर कीजिए तो देख सकते हैं मैंने येलो कलर को पिक किया है, तो देख सकते हैं बाकी जो पोर्शन है सारा ब्लैक एंड व्हाइट हो गया है। तो इस तरह से आप लोग वीडियो भी क्रिएट कर सकते हैं। साथ ही में फोटो कैप्चर करना है तो वो भी आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। देख सकते हैं स्पॉट कलर में फोटो का ऑप्शन और अलग से वीडियो का ऑप्शन भी दिया गया है। सेम वे में यहाँ पे डुअल कैप्चर में फोटो और वीडियो का ऑप्शन है, जहाँ पे देख सकते हैं आप लोग डुअल फोटो फ्रंट कैमरे और रियर कैमरे में एक साथ में फोटो वीडियो कैप्चर कर सकते हैं। और अगर आप चाहे तो इसको ओरिएंटेशन को चेंज कर सकते हैं।
हाफ हाफ भी करना चाहते हो तो वो भी आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। तो भाई इसी के साथ खत्म होता है Moto G54 5G के tips and tricks और इसके सारे Features. काफ़ी कमाल के और रिफ्रेशिंग Features लगे मुझे यहाँ पे, क्योंकि ऑलमोस्ट सारे फोन्स का फीचर एक जैसा ही हो गया है, कुछ नया देखने को नहीं मिलता है। लेकिन यहाँ पे बहुत सारे Features जो है नए देखने को मिले, इसलिए मुझे इसका Features कवर करने में बहुत ही अच्छा लगा। मुझे उम्मीद है video आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर video पसंद आया तो लाइक शेयर करना ना भूले, और मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगले video में। तब तक के लिए गुड बाय और आपका दिन शुभ हो।